हम आपको बताएंगे एक डब्बा का कपड़े धुलवाने का राज और उसके साथ साथ हम साथ साथ है जो इनका ड्रामा चलता है उसका एक नया पेज सुनाएंगे। Aaj ki Charchaa में आपका स्वागत है। सबसे पहले बात करते हैं कपड़े धोने की, जो कि इतने सारे कपड़े उठाकर वो ले आई कि अम्मी आपको ये कपड़े धोने हैं, यानी कि वो सब कपड़े जो धोने के लिए लेकर आई है और साथ साथ ये कह रही है कि Surprise है, ये एक Surprise के देने जा रहे हैं हम मम्मी को। पहली बार चैनल पे आए हैं तो प्लीज़ लाइक कीजिए और subscribe कर लीजिए। चलिए अब बात करते हैं कपड़े धोने के ऊपर। अभी शब बारात जो है गई है और शब बारात पे इतनी मेहनत करी है इस लड़की ने, इतनी मेहनत करी है, इतनी मेहनत से हलवा बनाया है। आपने हाथ देखे थे? हाथ उसने बार बार दिखाए, देखो कितने लाल पड़ गए, कितने, और एक हाथ से जो है कैमरा, दूसरे हाथ से हलवा, और वो बन भी नहीं पा रहा था इसलिए क्योंकि पता नहीं एक हाथ से कैसे बनेगा, क्योंकि बाकी सब लोग पता नहीं चार चार हाथों से कैसे बनाते होंगे। और फिर उसके बाद में उसने हलवे की कतली जमाने का कंपटीशन किया। कितना थक गई होगी, कितना हाथ उसके दुख गए होंगे। आप लोगों को शायद ये नज़र नहीं आता, इसलिए आप लोग जो है ना, बहुत सारे लोग कहने बैठ जाते हैं कि कपड़े जो है ना अम्मी से धुलवाने के लिए चली गई। और कपड़े देखे पूरे गट्ठर भर गए हैं। इसका मतलब ये है कि एक दिन के नहीं है, दो लोग हैं, दो लोगों के अगर इतने कपड़े हैं तो आप अंदाजे से लगा लीजिए कि ये कितने दिन के कपड़े होंगे। वो बात दूसरी कि नहाते कम हैं, तो इतने सारे कपड़े लेके सीधे वहाँ पे पहुँच गई अम्मी के पास में। और जैसा कि उसने कहा था कि हम Surprise देंगे, तो Surprise के आंसर में उसको ओए मिला सुनने के लिए, लेकिन कुछ भी रिएक्शन नहीं मिली कि भाई इतने कपड़े तुम क्यों लेकर आ गई मेरे पास में, क्या तुम नहीं धो सकती थी, इतने कपड़े तुमने कैसे इकट्ठे कर लिए, तुम कितने दिन से नहीं धो रही थी इन कपड़ों को। ऐसा कुछ भी आपको सुनने को नहीं मिला। क्यों नहीं मिला? क्योंकि उन्हें तो पता है ना बेटी किसकी है और उसने आज तक क्या किया है, क्या कर सकती है और क्या करेगी, ये बिल्कुल अच्छी तरह से वो जानती हैं। तो कोई Surprise नहीं। तो आप ये Surprise उनके लिए नहीं था, ये Surprise था आप लोगों के लिए, जो ख़ास तौर से इनके ख़ास व्यूवर्स हैं ना, जो इनकी बहुत तारीफ़ करते हैं, बहुत वो करते हैं। देख लीजिए, एक और ऐप देख लीजिए कि यहाँ पे अपने घर के काम भी अपने तरीके से नहीं हो पाते। उस छोटे छोटे कामों के लिए भी उनको कोई चाहिए, या फिर ये कहिए कोई और करके दे दे। भैया मेरे को तो ये समझ में नहीं आता, जब वहाँ जाती होगी मौधा तो मौधा में भी कैसे करती होगी, वहाँ पे भी कपड़े डालने के लिए किसी और को देती होगी, हाउस हेल्प को देती होगी, या क्या करती होगी। जो इनके व्यूअर्स कहते हैं कि भाई आप बहुत ही क्यूट हो, बहुत अच्छी हो, बहुत बहुत बढ़िया हो और आपका बहुत अच्छा लगता है, हमें आप बहुत पसंद हो, आके रोते हैं, तो वो थोड़े से आके ज़रा मदद कर जाएं इनकी और उन्हें पता लगे कि भाई ये, ये जो कर क्या रही हैं और किस चीज़ को वो पसंद कर रहे हैं, पता नहीं कौन सी चीज़ को पसंद करते हैं। ये आज तक हम जानने की कोशिश कर रहे हैं कि इनकी कौन कौन सी बातें उनको बहुत ज़्यादा अच्छी लगती हैं, जिनकी वजह से वो इनके दीवाने हैं और पागलों की तरह इनका बिल्कुल व्लॉग्स को देखते हैं और आके रोते भी हैं। अब एक और Surprise सुन लीजिए। दूसरा Surprise ये है कि ये लोग जो है मॉल में गए, ओबराय मॉल में गए, वहाँ ओबराय मॉल, मॉल में मिल गया इनको एक और Surprise, क्योंकि जो इनकी अम्मी है ना, उनकी चील किसी आंखें हैं, ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ, ऐसा फ़नी ने कहा है कि चील की सी आँखें हैं और वो जो है ढूंढ लेती हैं जो उनसे छुपना चाहे, जो उनकी नज़रों में दिख, दूसरों की नज़रों में दिखाई ना दे। उन्होंने सबसे पहले देखा डी दादा को, और डी दादा देखने का मतलब आप समझ गए होंगे वहाँ पे और कौन कौन आया था। वहाँ आए थे उनके पड़ोसी, वो पड़ोसी जो एक फ्लोर के अंतर में रहते हैं, वो पड़ोसी जो ये कहते हैं कि रोज़ बच्चा जो है सुबह ही सुबह आदत पड़ गई है उसको, वो अम्मी का इंतज़ार करता है क्योंकि अम्मी उसको घुमाने लेके जाती हैं। लेकिन यहाँ ना अम्मी को पता है कि वो सब लोग कहाँ पर हैं और ना उस बच्चे को पता है कि जब वो बाहर गया है तो उससे पहले वो जो है घूमने गया था या नहीं गया था। और साथ साथ जैसे अब तक की परंपरा चली आ रही थी कि जब व्लॉग में दिखाना है तो वो नीचे जाके ये कहते थे हम जा रहे हैं, हम वहाँ फ़लानी जगह जा रहे हैं, ये जा रहे हैं, तो ये बाय कहने के लिए आया है, मतलब बच्चे को वहाँ मिला के और उसके बाद में बाहर जाते थे। तो ये था इनका अपना वाला ड्रामा जो आपके व्लॉगों में सबको देखने को मिलता था इन व्लॉगों में कि ये सब लोग जो है साथ साथ है का पूरा ड्रामा करते हैं। ये ऊपर नीचे वाली बात नहीं है, लेकिन यहाँ साफ साफ नज़र आ रही है कि मैडम को जब जाना होता है तो वो किसी को पूछती नहीं है, किसी को बताती नहीं है, वो सिर्फ आपको व्लॉग में दिखा देती हैं जब उन्हें दिखाना होता है, और वैसे निकल जाती हैं कहीं पर भी, चाहे वो सूरत निकल जाएं, चाहे वो मॉल में निकल जाएं या फिर कहीं और निकल जाएं। तो अक्सर जो है वो यही काम करती हैं और उनको किसी और को ले जाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि उनके पास तो वो नैनी है। नैनी इसलिए कह रहा हूँ, वो माँ भी कह सकता था कि आप इस समय पूरी तरह से बच्चे की जो देखभाल है वो उस नैनी के ही हाथ में है, तो इसलिए अपनी नैनी को लेके और वो मस्ती करने के लिए या काम से अपने आराम से निकल जाती हैं। तो ये जो दिखाते रहते हैं कि हम तो साथ साथ हैं, हमें सब कुछ पता है, सब जानते हैं, ऊपर नीचे को कुछ नहीं पता है, वो उनको surprise दे रहे हैं और ये उनको surprise दे रहे हैं। और देखो जानबूझ के ये सब चीज़ें दिखाई गई हैं इस व्लॉग के अंदर कि भाई ये देखो ये किस तरह से घूम रहे हैं। तो इस तरह से मिल गए वहाँ पे ये पड़ोसी। अब पड़ोसी ही कहूँगा मैं भैया, जब नहीं पता ऊपर वाले को नीचे वाले को नहीं पता, नीचे वाले को ऊपर वाले की नहीं पता। अब क्योंकि पकड़ ली गई है बात तो इसलिए इन्होंने भी अपने व्लॉग में तो जानबूझकर दिखाई है, क्योंकि ये, ये चाहती थी कि एक्सपोज करना कि देखो ये जो है किस तरह से यहाँ घूमते रहते हैं और हमने इनको पकड़ लिया, ठीक है। और वो भी अपने व्लॉग में दिखाएगी क्योंकि अब पकड़े गए हैं। एक और बात नोट कीजिए कि जब भी कोई भी गिज़ा की कोई भी ऐसी बात होती है जो कि ठीक नहीं है, उसको वो जानबूझ के व्लॉग में दिखाती है। डब्बा जो है उसको जानबूझ के उसको दिखाती है, हाईलाइट करती है। और यहाँ पर भी वो कर रही है हाईलाइट, बहाना है सलाम का कि तुम जो सलाम नहीं कर रही हो। लेकिन ये देखो वो टीनेजर लड़की है, वो मतलब अंगड़ाई ले रही है, मे बी सोकर उठ कर आई होगी या जैसे भी है, जिस भी पोजीशन में है, आपको वो वाला शॉट दिखाना था, ये शॉट बिल्कुल भी नहीं दिखाना था। थोड़ा सेंसिबल बनिए, मैं ये नहीं कह रहा कि ये कोई एबनॉर्मल बात है, लेकिन थोड़ा सा सेंसिबल बनिए। कुछ मोमेंट्स ऐसे होते हैं वो आपको नहीं दिखाने चाहिए इसमें व्लॉगिंग के अंदर। ऐसे मोमेंट्स आप कभी अपने दिखाए हैं क्या? आपने ज़िंदगी में कभी अंगड़ाई नहीं ली होगी?
आप बहुत बार अंगड़ाई लेते होगे या आपके घर में दूसरे करते होंगे, लेकिन ये सब चीज़ें दिखाने की नहीं होती है। लेकिन इस बच्ची की आपने ज़रूर हाईलाइट करनी है और वो दिखाई है आपने, और बहाना लिया सलाम का। भाई आप बताइए, आप कैमरा लेके किसी के पीछे पहुँच जाएंगे, फिर कहेंगे कि तुमने सलाम नहीं किया, आजकल तुम सलाम नहीं करती हो। मतलब तुम अगर व्लॉगिंग कर रही हो तो तुम्हें पता है कि तुम क्या दिखा रही हो, किसकी तरफ कैमरा है तुम्हारा, क्या है। या तो ये ये सबको अलर्ट कर दो कि सब लोग एक्शन, और सब लोग एक्शन में आ जाएं कि हाँ ठीक है अभी अब शूटिंग चल रही है, अब हमें वो करके दिखाना है जो कि हम नॉर्मल लाइफ में नहीं करते। यानी कि फिर वही वाली बात बचका, जो डेली व्लॉगिंग होती है वो एज़ यूजुअल जैसी आप लाइफ स्टाइल में आप काम करते हो, जैसे जीते हो, वो दिखाने की बात होती है, इसलिए वो ज़्यादा लोकप्रिय हुई थी डेली व्लॉगिंग। लेकिन अगर आपकी ये एक्शन वाली व्लॉगिंग रहेगी तो वो डेली व्लॉगिंग कहाँ है। तो आपने ये सब चीज़ जानबूझकर दिखाई यहाँ पर सलाम का बहाना लेके। और वैसे भी भाई आप कम से कम जो है ये बताइए कि मैं शूट कर रही हूँ और हमारे व्यूवर्स को आप अपना सलाम कीजिए, जैसे कि आप अम्मी को बोल देती हैं ऐसे उसको भी बोल सकती थी ना, लेकिन नहीं, यहाँ पे तो कहीं ना कहीं किसी की नीची करनी है और किसी के आप जो ऊपर करने पर लगे रहते हो, जैसे कि उसका भाई है। दोनों में एक बड़ा अंतर तो एक ये भी है ना कि वो हमेशा जो है ना इसको जवाब भी दे देता है, और जवाब ऐसा दे देता है कि इसके पास कोई जवाब नहीं होता, तो इसलिए उसके सामने बात करते हुए थोड़ा सा ये हिचकती है और साथ साथ जो है वैसे भी उसका फेवर करती है और इसको अनफेवर में रखती है हमेशा। अब गिहान जो है ना वो सो रहा है क्योंकि वो पेपर दे के आ रहा है, और ख़ास तौर से जब लास्ट पेपर ख़त्म हो जाता है तो बच्चे रिलैक्स होते हैं। ऐसे टाइम पे वो आके अपनी थोड़ी सा नींद निकालते हैं और अपने आप को एनर्जाइज करते हैं, और फिर उनके जो अपने प्रोग्राम्स होते हैं, फ़न प्रोग्राम्स, वो उसके ऊपर काम करते हैं या फिर खुश होते हैं। तो ऐसा ही वो कर रहा है, तो उसको जानबूझ के वहाँ पर उठा रही है, जबकि उसको बता दिया गया है कि एग्ज़ाम दे कर आया है और एग्ज़ाम दे कर आया तो वो इसलिए वो आराम कर रहा है। क्यों भाई, आपकी व्लॉगिंग के चक्कर में सब लोग जो है बिल्कुल ही अनरेस्ट हो जाए, उनकी कोई अपनी लाइफ नहीं है। आपकी व्लॉगिंग तो आपकी व्लॉगिंग है, लेकिन उसके लिए सारे के सारे लोगों को परेशान करना और उनको अपने हिसाब से उनको चलाना, ये तो कोई सही बात नहीं है ना। अब एक इंटेलिजेंट क्वेश्चन का उसको आंसर नहीं पता कि भजिया वो जो है और पकौड़े में क्या अंतर है। भैया आप जो है यूपी से बिलोंग करती हो, आपका जन्म यूपी में हुआ है। जो यूपी में कढ़ी बनती है वो हमेशा पकौड़े के साथ बनती है, और जो भजिए होते हैं ये महाराष्ट्रियन उसमें आता है कि जो है भजिए डलते हैं उसमें कढ़ी में। दोनों का बहुत बड़ा अंतर है। भजिए जो है नॉर्मली सब्जी वगैरह को मिलाकर, जैसे पकौड़ियाँ हम यहाँ बोल देते हैं कि पकौड़ी तल रहे हैं यूपी में, उस टाइप से जो होती हैं जो कि पकौड़ी खाई जाती हैं। और पकौड़े जो होते हैं वो बिल्कुल प्योर बेसन के होते हैं, ओनली बेसन के होते हैं।
और वो कढ़ी में डाले जाते हैं उसके अंदर। और वो नॉर्मली उसको फुलाने के लिए लोग बाग जो है या तो बेकिंग पाउडर डाल देते हैं या फिर जो है प्याज जो है वो थोड़ा सा डाल देते हैं, वो उसको फुला देती है। तो वो जो अम्मी जो उसको बता रही है ना कि उबलती हुई कढ़ी में डाल देते हैं तो ये फूल जाती हैं। ऐसा नहीं है, अगर आप इस टाइप की पकौड़ियाँ बनाकर डालेंगे तो कभी सख्त नहीं होंगी और वो आराम से, बड़े आराम से फूलेंगी। तो दोनों का बहुत बड़ा डिफरेंस है और आपको जानना ही चाहिए इस बारे में, क्योंकि आप यूपी से बिलोंग करती हो, यूपी की कढ़ी और महाराष्ट्रियन कढ़ी जो होती है उन दोनों में ये एक बहुत बड़ा डिफरेंस रहता है। इसके बाद में राग आ जाता है वो कप का, यानी कप का राग तो आपने वहाँ पे मोधा में भी सुना होगा अम्मा का, और फिर दोबारा से यहाँ पर वो दिखाया कि कप जो है वो अम्मा के पास में भी नहीं, अम्मा भी आज कप मांग रही है, बाकियों के भी कप मांग रही हैं। तो कप आखिर वो जो एक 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 गायब होते हैं उसका फिर दोबारा से जिक्र करके उसको हाईलाइट करने की इन्होंने कोशिश करी। अब फ़नी की भी ज़रा नॉलेज टेस्ट कर लीजिए, हीलियम की लाइट होती है भैया या सोडियम की लाइट होती है या नियॉन की लाइट होती है, आपको पता है या नहीं पता है, लेकिन आप देख लीजिए यहाँ पे नॉलेज जो है कहाँ चल रही है। हीलियम का गुब्बारा तो सुना था, लेकिन हीलियम की लाइट जो है ना वो पहली बार सुनी है। और वो डब्बा को भी पता है कि वो जो लाइट मंगवाई है उसने नियॉन लाइट मंगवाई है, क्योंकि उसको अपनी लाइट का पता है कौन सी मंगवाई है, पर किस किस टाइप की लाइट होती है और होती भी है नहीं होती है तो वो उसको पता ही नहीं है। और वैसे किसी भी चीज़ पे आप लेक्चर सुन लीजिए, इतना बड़ा बनता है, इतना अपने आप में बड़बोला बनता है कि बस पूछो मत ना। आप पैसा आ गया है तो कोई भी चीज़ करके दिखाता है, फिर उसके ऊपर लंबा लंबा लेक्चर देता है। इस घर में लेक्चर देने की आदत दो ही लोगों को है, या तो इस फ़नी को है या फिर उस मैडम को है, जो हमेशा जो हर चीज़ बनाकर और बताती हैं। अब तक जितने भी डर्मेटोलॉजिस्ट हैं या फिर जो है जितने भी आपने देखे होंगे वो ये बताते सुने होंगे कि जो सोप है वो फेस पे नहीं लगाना चाहिए, किसी भी तरह का किसी भी टाइप का थोड़ा बहुत भी जो कास्टिक है वो वहाँ पर नहीं जाना चाहिए, तो इसलिए जो है मना करते हैं। लेकिन ये मैडम लेकर आई हैं एक प्रमोशन और वो प्रमोशन कर रही हैं, सोप के बारे में बता रही है। चलिए वो लोग ज़्यादा जानते होंगे, लेकिन इसके साथ साथ उसने जो एक मीटर दिखाया जो कि मॉइस्चराइजिंग का लेवल दिखाता है, उसको टेस्ट करने के लिए पहले हाथ पे टेस्ट किया और फिर वो लगाने के बाद में टेस्ट करके दिखा रही है फेस पे। भाई वहीं क्यों नहीं टेस्ट किया जहाँ पर जो है आपने वो टेस्ट पहले किया था, क्या मतलब क्या है आपका? और फिर क्या ये जो है एक बार साबुन से धोने से ही उसका मॉइस्चराइज़र लेवल अप हो गया, मतलब ऐसा कैसे हो सकता है एक बार में इतना तेज़ इफेक्ट? आप मतलब दूसरों को बेवकूफ़ बनाना चाह रहे हैं कि भाई यहाँ दिखा के वहाँ दिखा के ये सब चीज़ें जो जगलरी वाली बात होगी। नॉर्मली आपको इस तरह की चीज़ें ना करके आपको प्रोडक्ट का प्रमोशन ज़्यादा करना चाहिए कि भाई ये इस इस टाइप का प्रोडक्ट है, अब लोग यूज़ करेंगे और देखेंगे उस चीज़ को। और लास्ट में उसकी ज्ञान की पार्टी के लिए वो जाते हैं एक बड़े होटल में। और होटल में जाकर वो टॉप रूफ पर जो उसका रेस्टोरेंट बना हुआ है वो उसमें जाना चाहते हैं, जहाँ की ऑलरेडी ड्रेस कोड लगा हुआ है। और उस ड्रेस कोड को ये फॉलो नहीं करते, या ये कह लीजिए इनकी एथिक्स में नहीं है इस तरह के ड्रेस कोड में जाना या करना। लेकिन मेन चीज़ ये है कि वहाँ जाना इम्पोर्टेंट नहीं था, वहाँ उन्हें अपना कंटेंट शूट करना था कि हाई राइज बिल्डिंग के टॉप पर बना हुआ जो रेस्टोरेंट है उससे मुंबई जो है कैसा दिखाई देता है, वो अपने आप में देखने लायक चीज़ होती है। जो कुछ शॉर्ट्स उन्होंने दिखाए भी, टोटली लाइट जगमगाती हुई दिखाई देगी आपको और बहुत बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स के साथ में दिखाई देगी। तो दूसरे अपने से लेवल से ज़्यादा की बात करके वो उसको दिखाना चाहते थे कि ये क्या होता है। तो वो कंटेंट जो है वहाँ शूट करने के लिए ही वहाँ पे पहुँचे हैं। बाकी तो डिनर उन्होंने नीचे किया, नीचे ही करना था उन्होंने। अब वहाँ पे बड़े स्टाइल में चॉप स्टिक्स से जो है ना वो पापड़ खाने की कोशिश कर रही हैं, जो कि दोनों में से किसी से भी नहीं खाया गया। भैया ज़रूरत क्या थी, पापड़ वैसे ही खा लिया होता ना, यहाँ पर ये सब करके दिखाने की क्या ज़रूरत थी। और अब तैयारी कर रहे हैं कि वो जो गेहान है उसको भी जो है झलक में भेजेंगे। भैया पता चल गया कि हमारे को इतनी वोटिंग मिल जाती है, ये सब मिल जाती है, तो भैया ठीक है हम तो कुछ भी करा लेंगे। कराइए भैया कराइए, लेकिन रिज़ल्ट तो आना बाकी है और रिज़ल्ट जो है वही आना चाहिए जो कि होना चाहिए, जो डिज़र्विंग कैंडिडेट है वही आना चाहिए, दूसरा नहीं आना चाहिए। और लास्ट में दिखाया बेडरूम टूर, जिसका अनाउंसमेंट तो कर दिया था बहुत पहले, वो भी माइक पे खड़े होके कर दिया था और कि ये हमारी जो बहुत बड़ी ब्लॉगर है ये करेंगी। और वो जो इन्होंने बेडरूम बनाया है वाकई में वो अच्छा बनाया है, यहाँ पे तारीफ़ करने वाली बात है। और अच्छी लाइट कलर्स लिए हैं और मैचिंग कलर्स लिए हैं। लेकिन एक ही चीज़ वहाँ पे खल रही थी, एक तो वो बेड बहुत छोटा है, मतलब ऐसा लगता है कि कमरा बहुत ज़्यादा छोटा है। दूसरा जो उन्होंने कर्टन्स लगाए हैं उस कर्टन्स में जो गैप दे दिया दोनों के बीच में, जो उन्होंने फ्रिल लगाई है, तो वो उन दोनों के बीच का जो गैप है वो कम होता और वो बिल्कुल सेंटर से वो दोनों की तरफ कर्व में वो फोल्ड किया हुआ होता, तो ये बहुत ही अच्छा लुक देता। मतलब ऐसा हमारा मानना है, हम कोई इंटीरियर डिज़ाइनर नहीं है, लेकिन फिर भी जो चीज़ अच्छी लगती है वो अच्छा कहना चाहिए, जो अच्छी नहीं है उसमें सजेशन कुछ ना कुछ देना चाहिए, क्योंकि बुरा कहना कोई आंसर नहीं है। मतलब क्या अच्छा है वो भी तो आपको बताना है ना। चलिए एंड करते हैं इस सरप्राइज़ वाले पॉडकास्ट को। और ये पॉडकास्ट आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, subscribe कीजिए और शेयर कीजिए। खुश रहिए, अपने लोगों का ख्याल रखिए। थैंक यू, धन्यवाद, शुक्रिया।